बश्कार दोस्तों, मेरा नाम बंदनानन्द है और आपका स्वागत है मेरे नए चैनल में, जिसका नाम है आजका विचार एक लड़का था, बहुत महिनती था, लेकिन महिनत किसमें करता था, सिर्व उसको ताले खोलता था उसको हर प्रकार के ताले खोलने आते थे, चाहे वो छोटा है, चाहे बड़ा है, चाहे इंटरनल लॉक है, चाहे गोल लॉक है, चाहे लंबा लॉक है, हर तरह का ताला कुछ seconds में वो खोल लेता था तो हर जगा जहां भी magic show होते उसको बुलाया जाता अपना magic show करने के लिए कि वो दिखाता कि ताले कैसे खुलते हैं धीरे धीरे उसकी ख्याती फैलने लगी जहां भी कोई competition होता वहां उसको बुलाया जाता कुछ event होता तो उसको entertainment के लिए बुलाया जाता लोग अपने ताले देते वो जट से खोल देता तो एक दिन ऐसे ही एक बहुत बड़ा event था उसको बुलाया गया और stage पे एक बहुत बड़ा transparent टैंक रखा गया पानी से बरा हुआ और उसको बॉला गया कि तुझे इस टैंक में उतारेंगे और तुझे जाके तुझे उस टैंक के अंदर बंद रहना है उस पिंजरे के अंदर तुम्हे छोड़ेंगे और तुम्हे पिंजरे का ताला कोलके वापिस आना है और उन्होंने safe side के लिए ताकि इनसान है, बैक अप रखने के लिए उन्होंने एक वहाँ पर बजर भी लगा दिया, ताकि अगर वो ताला ना खोल पाए तो बजर को हिट कर दे, ताकि एक जान बच जाए, जान तो कीमती है, तो उसको पता था कि वो तो कुछ सेकेंड्स में ताला खोल लेगा, उसकी फोकस ताले के उपर, अपनी पॉकेट से निकाला, उसने तार और शुरू हो गया खोलने, खोल रहा है, खोल रहा है, पूरा ध्यान, पूरी टेंशन, अब कितनी देर सांस रोक सकता था, पानी के अंदर है, कुछ सेकेंड्स चाहिए थे उसको, लेकिन उसका तो खुलनी र आ रहा था सांस, जब उसको बाहर खींचा गया, और गनाईसर्स ने तुरांट उसको बाहर निकाल लिया, जब उसने बाहर वो, जब बाहर आया, तो उसने देखा की, उन्होंने बोला, खोलो और आजाओ, उन्होंने इंटरनल लॉक उसको किया ही नहीं था, जस्ट उन्हो बढ़ी शिक्षा मिलती है इस कहानी से कि कभी-कभी हम अपनी चीजें इतनी complicated कर देते हैं हमें लगते हैं हम बुद्धी मान हैं लेकिन वो इतनी simple सी चीज को अपनी बुद्धी लड़ा लड़ा के लड़ा लड़ा के बहुत बिकार कर देते हैं, बहुत मुश्किल कर देते हैं, जिससे हम टैंशन में आ जाते हैं, इवन जान गवा देते हैं, आजकल तो ये आजकल तो ये स्ट्रेस बरी जिंदगी ऐसे ही हो रही है, हम अपने पीछे अपनी लाइफ को complicated करते रहे हैं, असान लाइफ, असानी इससे जो खुलने मेले ताले होते हैं, उसको भी मुश्किल कर देते हैं, तो दोस्तों आज आज आपको मुझे बताना होगा मेरे इस चैनल के ओपर, कि आपने इस कहानी से और क्या-क्या शिक्षाय मिली, मुझे तो दो-तीन और शिक्षाय इसमें सीधी-सीधी दिख रहे हैं, let us see, let me see your points कि आज हमारे इस आज के विचार में हमें क्या और विचार मिलते हैं इस कहानी के माध्यम से, धन्यवाद